आज हम बात करने जा रहे हैं पांच ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमने ज़रूर कंसिडर करनी है vastu के हिसाब से अपना घर लेने से पहले। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं आचार्य Divvya Chhabra आपकी होस्ट बताने जा रही हूँ पांच वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपने ज़रूर ज़रूर कंसिडर करनी है अपना घर खरीदने से पहले। तो आज का वीडियो थोड़ा सा स्पेशल है उन लोगों के लिए जो खरीदने जा रहे हैं अपने लिए builder floor. Builder floor क्या होते हैं कि आजकल अर्बन सिटीज़ में, मेट्रो सिटीज़ में जगह की तंगी की वजह से एक ही plot में जब लोग मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बना रहे हैं, तीन फ्लोर्स की, चार फ्लोर्स की, और उसमें से एक floor आपने अपने लिए खरीद लिया, उसको हम बोलते हैं builder floor. तो क्या है वो पहली चीज़? पहली चीज़ जो है वो है plot की एंट्रेंस। आपने क्या करना है, आपने उस plot के अंदर जाना है और सेंटर में खड़े हो जाना है। सेंटर में खड़े हो जाने के बाद आपने खोलना है अपना कंपास इस तरह का से। इस तरह से आपने अपना कंपास खोला और कंपास को कैलिब्रेट कर लिया और आप खड़े हो गए plot के सेंटर में। अब आपने देखना है plot के एंट्रेंस की तरफ, तो आप plot के एंट्रेंस के पैरेलल खड़े होंगे और देखेंगे आपका वहाँ का एंट्रेंस क्या है, ऑस्पिशियस है या नहीं है। तो आपने देखा कि आपका एंट्रेंस जो है ऑस्पिशियस है, ये हो गया आपका point number one, check mark हो गया। अब आपने पॉइंट नंबर टू, और जो अक्सर लोग मिस कर देते हैं वो ये कि आप floor का एंट्रेंस देखना भूल जाते हैं। आपने क्या करना है, अब जाना है आपने अपने floor पे और अब floor के सेंटर में खड़े होके आप फिर से एंट्रेंस के पैरेलल इस तरह से खड़े हो जाएंगे, अपना कंपास जो है खोलेंगे और एंट्रेंस के पैरेलल इस तरह खड़े होकर के फ़ोन आपने सीधा पकड़ना है और ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार का बीम जो है आपके सर के ऊपर से ना जा रहा हो या बहुत ज़्यादा मेटल या लाइट्स के पास आप ना खड़े हो, क्योंकि उससे कंपास ये वाले इफेक्ट हो जाते हैं। तो इस तरह से आप, आप देखेंगे कि आपका floor का एंट्रेंस क्या है। आपने देखा कि आपको floor का एंट्रेंस भी ऑस्पिशियस मिल गया है, तो अब आप जाते जाएंगे पॉइंट नंबर तीन पे। पॉइंट नंबर तीन है कि आपने अपने floor का नॉर्थ ईस्ट चेक करना है। आपने देखना है कि आपके floor के नॉर्थ ईस्ट में किसी भी प्रकार का डब्ल्यूसी यानी कि टॉयलेट वहाँ पे ना हो या फिर किसी प्रकार की किचन जो है वहाँ पे नहीं हो, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट उन दिशाओं में से एक है जो बहुत ही सेंसिटिव हैं और उनकी रेमेडीज़ भी जो हैं वो कामयाब एज सच नहीं हैं। तो अगर वहाँ पे किचन है या टॉयलेट है उस नॉर्थ ईस्ट में, तो आपने चेक करना है कि या तो वहाँ से वो हट सकते हैं, यानी कि हम डब्ल्यू सी को, टॉयलेट को बिल्कुल जड़ समेत निकाल सकते हैं, या फिर हम अपना किचन जो अगर इनकेस किचन है तो किचन को हम कहीं और पे शिफ्ट कर सकते हैं। अगर ऐसा है तो ठीक है, और अगर ऐसा नहीं हो सकता तो उस घर को आप हंड्रेड परसेंट छोड़ दीजिए, उसको कंसिडर नहीं कीजिए।
फोर्थ पॉइंट हम बात करते हैं सनलाइट की। सनलाइट का रिसेप्शन बहुत ही ज़रूरी है आपकी फिजिकल ग्रोथ, मेंटल ग्रोथ और एनर्जी को बैलेंस रखने के लिए सनलाइट का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो सन क्या होता है, वो ईस्ट से राइज करता है। तो ईस्ट या तो हो कि आपकी ईस्ट में बालकनीज हैं, ओपन एरिया है जहाँ से ईस्ट से सनलाइट आ रही है, या फिर साउथ से सनलाइट आपको जो है रिसीव हो रही है। तो आपने इन चीज़ों का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है कि उस घर में आपकी रिसेप्शन ऑफ सनलाइट जो है किसी भी तरीके से हो ही हो, बिना सनलाइट का घर आप अवॉइड कीजिए। पांचवी बात हम करते हैं, अब आप घर के बाहर आइए और घर के आसपास का इलाका देखिए। आपने क्या देखना है कि घर के पास कोई बड़ा फ्लाईओवर जो है वो घर के ऑपोजिट, घर के आसपास 500 मीटर के दायरे में, 250 से 300 मीटर के दायरे में वो घर के आसपास बड़ा फ्लाईओवर जो है वो नहीं हो। ठीक है, ये हो गई पहली बात। दूसरी बात, जो लैंडमार्क मंदिर होते हैं वो आपके घर के सामने या घर के बिल्कुल बगल में या फिर घर की सेम गली में मंदिर जो है आपके घर के आसपास नहीं हो, किसी भी तरह का लैंडमार्क मंदिर। तीसरी चीज़ आपने क्या चेक करनी है कि घर के आसपास कोई शमशान घाट जो है आधे किलोमीटर के रेडियस में, 500 मीटर के रेडियस में शमशान घाट आपके घर के पास ना हो। ये थी पांच वो चीज़ें जो आपने ज़रूर कंसिडर करनी है अपना builder floor खरीदने से पहले। So uh, this was me, Acharya Divvya Chhabra, helping you create blissful space, uh, spaces. Thank you. Now please like, share and comment below if you uh, like the video. Thank you.